So hello and welcome everyone, welcome to Agri Concept. तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं सेकेंडरी जो हमारे tillage implements हैं इनके बारे में बात करेंगे। इससे पहले हमारा एक लेक्चर इस पे हो चुका है जिसके अंदर हमने कवर कर लिया हमारे जितने भी प्राइमरी जो tillage implements थे उनको हमने क्या कर लिया उस लेक्चर में कंप्लीट कर लिया। अगर वो लेक्चर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ आप उसको पहले देखिए, उसके बाद में आपको ये अच्छे से समझ में आएगा। सेकेंडरी जो tillage है इनके जो भी इम्प्लीमेंट्स है ये अच्छे से समझ में आएंगे। तो स्टार्ट करते हैं secondary tillage implement से। तो इससे पहले मैं बता दूं आपको, अगर सेशन की पीडीएफ चाहिए तो आपको सेशन की जो पीडीएफ है वो कहाँ पे मिलने वाली है, वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। उसको ज्वाइन करने के लिए आपको लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में गिवन है, वहाँ से डिस्क्रिप्शन से आप Teligram channel ज्वाइन कर सकते हो। और चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकॉन को प्रेस कर ले ताकि आने वाले जितने भी सेशन है आपको उनका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो secondary tillage implements में अपन सबसे पहले बात करेंगे कि secondary tillage होती क्या है, उसके बारे में सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं। तो इसने बताया कि secondary tillage consist of conditioning the soil to meet the different tillage objectives of the farm. ये कह रहा चाह रहा है कि जब हम Primary tillage कर देते हैं उसके बारे में अब, अब आप उसमें क्या करेंगे, secondary tillage करेंगे। तो अपन उसके क्या करते हैं, सोइल को क्या करते हैं, कंडीशनिंग, मतलब सोइल को एक तरीके से सीड बेड प्रिपरेशन, मतलब इस, इस जो हमारी secondary tillage है इसके बाद में हम डायरेक्टली क्या करने वाले हैं, सोइल के अंदर सीड जो है उसका सोइंग करने वाले हैं, या अपन क्या करेंगे, क्रॉप को ट्रांसप्लांट करने वाले हैं। तो मतलब सोइल को इस तरह कंडीशनिंग करना है ताकि वो हमारी जो क्रॉप है, जो फ्यूचर जो क्रॉप हम लगा रहे हैं उसके अंदर, या सीड हम बो रहे हैं या फिर ट्रांसप्लांटिंग कर रहे हैं, तो उसके लिए एक तरीके से फेवरेबल कंडीशन हमें क्या करनी है, सोइल के अंदर तैयार करनी है। तो उसको, उस tillage को अपन क्या बोलते हैं, secondary tillage बोलते हैं। फिर ये बताना चाह रहा है कि this operation consume less power. अब अपन देख रहे थे कि प्राइमरी जो हमारे tillage है उसके अंदर तो हमें Harrow वगैरह यूज कर रहे थे, तो है सॉरी Plough वगैरह यूज कर रहे थे, तो जितने भी Plough वो हमारे Primary tillage में आते हैं। तो Plough, प्लाउइंग जब हम करते हैं तो हमें ज़्यादा पावर की ज़रूरत होती है, ट्रैक्टर को ज़्यादा पावर की चाहिए और टाइमिंग भी ज़्यादा वो कंज्यूमिंग होता है, क्योंकि उसके अंदर डीप प्लाउइंग हम करते हैं तो हमें जब हम ज़्यादा गहराई तक प्लाउइंग करेंगे तो ट्रैक्टर को पावर भी ज़्यादा कंज्यूम होती है। तो इसके अंदर हम क्या होता है कि शैलो प्लाउइंग करते हैं या शैलो हैरोइंग करते हैं इसके अंदर, तो इसमें क्या होता है, less power per unit area के अकॉर्डिंग हमें as compare to primary tillage हमें यहाँ पे less power per unit area में हमें कंज्यूम होती है। तो ये सारी बातें हमारे secondary tillage के बारे में हमने बात कर ली है। अभी यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्टिव्स की बात कर लेंगे कि हमें secondary tillage करनी क्यों चाहिए, इसके जो ऑब्जेक्टिव्स इसके फ़ायदे क्या है। सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं improve the soil tilth and prepare the seed bed. तो ये सोइल के क्या होता है, जो टिल्थ होता है ना उसको क्या करता है, इंप्रूव करता है। और जो हमारी सीड बेड हमें अभी बताया कि अभी अभी हमें वो क्या करना है, secondary tillage के बारे में डायरेक्टली हमें क्या करना है, क्रॉप की सोइंग करनी है। तो हमें क्या करना है, अच्छी सीड बेड तैयार करनी है। Then इसकी बात करना manipulate plant plant residues and farm waste. ये बताना चाह रहा है कि जितने भी उसके अंदर प्लांट रेजिड्यूज बचे हैं, मतलब जो पिछले सीजन की हमने क्रॉप सोइंग की थी तो उसका स्टेबल बचा हुआ है या कुछ वेस्टेज बचे हुए हैं फार्म के अंदर, कुछ पत्तियाँ वगैरह हमारे जो प्रीवियस क्रॉप थी उसकी झड़ चुकी है, या फिर हमारी जो वीड्स वगैरह है, तो उनको क्या करेगा, मैनिपुलेट मतलब सोइल के अंदर दबा देगा मिट्टी से। फिर उनका क्या हो जाएगा, माइक्रोबियल डिकम्पोजिशन हो जाएगा और वो क्या करेंगे, एक तरीके से ऑर्गेनिक मैटर में क्या हो जाएंगे, कन्वर्ट हो जाएंगे।
और जिससे हमें क्या मिलेगी, नाइट्रोजन मिल जाएगी। फिर ये बताना चाह रहा है कि manage water and air in the soil. अब ये क्या कर रहा है कि जब हम सेकेंडरी tillage करते हैं तो हमें माइक्रो एंड मैक्रोपोर का जो रेशो होता है वो सोइल के अंदर बैलेंस हो जाता है। तो माइक्रोपोर्स को क्या करते हैं, वाटर होल्डिंग में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। वही मैक्रोपोर्स क्या करते हैं, वो एयर सोइल के एरिएशन के अंदर क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। तो ये क्या करता है कि जब हम सेकेंडरी tillage करते हैं तो माइक्रो मैक्रोपोर जो पोर्स होते हैं उनका क्या बैलेंस हो जाता है, जिससे कि सोइल के अंदर वाटर और एयर का है वो मैनेज हो जाता है, बैलेंस अच्छा हो जाता है। और वीड्स वगैरह भी हम कंट्रोल करें, क्योंकि वीड्स क्या करेंगे, जड़ से उखाड़ देगी, उनको उखाड़ के फिर क्या हो जाएगी, वो सोइल के अंदर डिग्रेडेशन उनका हो जाएगा। और जितने भी insect पेस्ट्स है वो भी क्या हो जाएंगे, इसके अंदर डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। insect पेस्ट ऐसे डिस्ट्रॉय होंगे क्योंकि है ना, ये क्या होगा कि हम जैसे हैरोइंग करेंगे ना सेकेंडरी tillage के अंदर, तो हैरोइंग से उसके सोइल क्या हो जाएगी, ओपन हो जाएगी, लूज हो जाएगी, जिससे क्या होगा, सनलाइट डायरेक्ट हमारे सोइल के अंदर जाएगी, सोइल के अंदर के टेम्परेचर इंक्रीज होगा, टेम्परेचर जब इंक्रीज हो जाएगा, जब हमारे insect पेस्ट को फेवरेबल टेम्परेचर नहीं मिलेगा तो वो क्या हो जाएगा, उनका वो डेथ हो जाएगी। तो उनको अपन कैसे क्या करते हैं, tillage के द्वारा, जो हमारे सेकंड tillage के द्वारा अपन क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। ये बताना चाह रहा है कि establish a surface layer which prevent wind and soil erosion. और ये क्या करता है, सरफेस पर एक अच्छी खासी लेयर बना देता है, सेकेंडरी tillage में परत बन जाती है, जिससे कि क्या होता है, विंड और जो सॉइल इरोजन होता है उसको भी अपन क्या कर पाते हैं, कंट्रोल कर पाते हैं। अब कुछ इंप्लीमेंट्स है जो कि हमारे सेकेंडरी tillage में काम में आते हैं, उनकी बात करेंगे यहाँ पे। तो सबसे पहले है जो हमारा Harrow है, फिर इसके बारे में डिस्क Harrow है, स्पाइक टूथ Harrow है, स्प्रिंग टूथ Harrow है, अकीम Harrow है, पटेला है, ट्रायंगुलर Harrow है, ब्लेड Harrow जिसको अपन बखरब बोलते हैं, फिर घंटू का है, फिर रेसिप्रोकेटिंग पावर Harrow. तो ये सारे इनको अपन क्या करेंगे, अब डिटेल में पढ़ने वाले हैं विथ डायग्राम, जिससे कि आपको ईजिली समझ में आता रहेगा कि अपन पढ़ क्या रहे हैं। अब सबसे पहले Harrow की बात कर लेते हैं। Harrow का डायग्राम आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, Harrow कुछ इस प्रकार का होता है और फिर Harrow के टाइप्स भी अलग अलग होते हैं, वो भी अपन आगे वीडियो में देखने वाले हैं। फिर पहले Harrow की बात कर लेते हैं। Harrow इसे secondary tillage implement है, ये आपको याद रखना है। जितने भी Plough है वो क्या है, primary tillage implements. All ploughs are primary tillage implements and harrow और बाकी जो रिमेनिंग जो इंप्लीमेंट्स है वो हमारे secondary tillage में आते हैं। फिर बताना बताना चाह रहा कि ये Harrow क्या करता है, cut the soil in the shallow depth, मतलब ज़्यादा डीपली कट नहीं करता। Plough क्या कर रहा था, डीपली कट कर रहा था। शैलो डेप्थ मतलब ऊपर ऊपर तक क्या कर रहा है, कट कर रहा है सोइल को कौन, harrow. And smoothing and pulverization soil का कर देता है। फिर ये बताना चाह रहा है कि the soil is well as to cut the weeds and to mix the material with the soil. ये क्या कर रहा है कि अपन हैरोइंग से क्या कर सकते हैं, वीड्स को कट कर सकते हैं और उनको क्या करता है, सोइल के अंदर जितना भी मटेरियल्स वगैरह, जैसे खाद हमने डाल रखा है, एफ I am वगैरह डाल रखा है या वर्मी कंपोस्ट डाल रहे हैं, या फिर और भी कोई हम अगर सोइल के अंदर मेन्योर वगैरह कुछ दे रहे हैं तो उनको मिक्सिंग करने के लिए भी हमारा क्या करता है, Harrow उसमें अंदर काम में आता है। नेक्स्ट डिस्क Harrow की यहाँ पे बात कर लेंगे तो डिस्क Harrow के नाम से पता चला है डिस्क, डिस्क मतलब इसके अंदर गोल कुछ ऐसा होता है, डिस्क की तरह लगा हुआ है, तो आपको डायग्राम में दिख रहा होगा कि इनके अंदर क्या है, डिस्क की फॉर्म में ये Harrow का शेप है। तो इसको क्या बोलते हैं, डिस्क Harrow बोलते हैं। तो अपन इसके बारे में पढ़ते हैं। डिस्क Harrow में बता क्या रखा है इसमें। तो it is a harrow which perform the harrowing operation by mean of set a number of set of rotating disc. अब ये कहना चाहता है कि ये हैरोइंग एक इम्प्लीमेंट है जो कि क्या करता है, हैरोइंग ऑपरेशन करता है। किस करता है, क्योंकि इसके अंदर अपन क्या करते हैं, रोटेटिंग डिस्क को अपन क्या करते हैं, सेट कर लेते हैं कि हम क्या कितने भी उसके अंदर रख सकते हैं, कि हम उसके अंदर एक डिस्क रखते हैं, दो डिस्क रखते हैं, तीन डिस्क रखते हैं, उसके अपन अनुसार अपन क्या करते हैं, इसके अंदर हैरोइंग करते हैं। और it is being mounted as a common shaft. और ये क्या कर रहा है कि जो हमारी ये डिस्क होती है ना, ये मतलब कॉमन शाफ्ट, जो हमारी कॉमन शाफ्ट होती है, शाफ्ट जिसको अपन बोलते हैं, ये जो ऐसे लंबी सी डली हुई है और इसके अंदर ये क्या है कि ये डिस्क इस प्रकार लगी हुई है। तो ये कॉमन शाल्फ शाफ्ट शाफ्ट बोल बोल सकते हैं जिसको अपन, ये कॉमन शाफ्ट होती है जिसके अंदर क्या होता है, ये डिस्क जिसके अंदर क्या होती है, अरेंज होती है। फिर ये बताना चाह रहा है disc are the mounted on one two और मोर एक्सल। अब ये कहना चाह रहा है कि जो ये डिस्क लगी हुई होती है इसके अंदर, ये एक एक्सल के ऊपर भी माउंटेड कर सकती है, दो एक्सल पर भी, या फिर दो से ज़्यादा एक्सल भी इसके अंदर हो सकते हैं। Which may be set a variable angle to the line of motion. और ये डिस्क क्या होती है कि अलग अलग एंगल पे सेट होती है, क्योंकि लाइन ऑफ मोशन मतलब जिस तरह हमारा ट्रैक्टर मूव कर रहा है, जिस तरह Harrow मूव कर रहा है, उस मोशन के अनुसार। कि जैसे कि मान लो एक डिस्क हमारी 90 डिग्री एंगल में है, एक 85 डिग्री, डिग्री एंगल में है, एक 93 डिग्री एंगल में है, तो इस, इस जो हमारी इस हमें जिस प्रकार से हमें क्या करना है, माउंटेड मोशन चाहिए उसके अंदर, उसके अनुसार अपन क्या करते हैं, इनके अंदर जो हमारी डिस्क होती है इनको अपन क्या कर रहे हैं, एंगल फिक्स कर देते हैं। फिर बताना चाह रहा है कि it cut the lumps of the soil clods and root. ये कहना चाह रहा है कि हमारे जो सोइल के अंदर क्या है, जितने भी ढेले वगैरह होते हैं, रूट्स वगैरह होती हैं, उनको सबको क्या कर देता है, कट कर देता है। फिर स्पाइक टूथ की Harrow के स्पाइक से आपको पता चलेगा, स्पाइक मतलब तो कांटा, कुछ इस प्रकार का होता है कांटा, तो आपको दिख रहा होगा। अभी इस Harrow के अंदर स्पाइक टूथ Harrow, तो इसको अपन बोलते हैं, जैसे आपको यहाँ पे डायग्राम यहाँ पे आप देख लीजिएगा, ये आपको दिख रहा होगा स्पाइक टूथ Harrow, ये स्पाइक मतलब कांटे से कुछ दिख रहा है आपको। तो इस प्रकार के क्या होता है, इस Harrow का डिजाइन होता है। इसके फंक्शंस है वो अपन देख लेते हैं क्या है। तो फंक्शन में बता रहा है कि it is a harrowing which peg shaped teeth और diamond cross section to a rectangular frame. ये कहना है कि जो पैग शेप्ड टीथ मतलब पैग शेप के क्या होते हैं, इस Harrow के अंदर टीथ लगे हुए होते हैं वो ऑफ डायमंड क्रॉस सेक्शन। वो क्या होता है, इसके अंदर डायमंड क्रॉस सेक्शन होता है टू ए रेक्टेंगुलर एक फ्रेम होता है। रेक्टेंगुलर फ्रेम अभी इसके अंदर दिख रहा होगा आपको, रेक्टेंगुलर फ्रेम ही है ये वाला, ये देखिए ये रेक्टेंगुलर फ्रेम है। और इसके अंदर क्या है, ये हमारे जो पैग बोल सकते हैं अपन, या, या फिर अपन इसको क्या बोलते हैं, टूथ, टूथ बोल सकते हैं। तो ये इसके अंदर अरेंज होते हैं। फिर ये बताना चाह रहा है कि it is use to break the clods strike the soil. ये क्या करे, ढेले क्या कर सकते हैं, क्लोड्स को तोड़ सकता है और स्टार्ट द सोइल करता है, अपरूट वीड्स वगैरह को उखाड़ देता है और लेवल कर देता है ग्राउंड का, break the soil and cover the seed. और सीड को भी कवर करने में ये काम में आता है, क्योंकि कई बार हम क्या कर रहे हैं कि सीड की जैसे हम ब्रॉडकास्टिंग कर रहे हैं तो उसके बारे में फिर अपन क्या करेंगे, उसके ऊपर जो हमारा स्पाइक टूथ है वो चला देंगे, जिससे कि वो क्या होगा, सीड कवर हो जाएगा सोइल से और फिर उसको जर्मिनेशन होने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। फिर ये बताना चाह रहा है कि it Its principle is to smoothen and level the soil directly after ploughing. अब सोइल को हम प्लगिंग के बाद में ये, ये क्या करता है, जब ऐसे कि हमने सोइल की प्लगिंग कर दी, अब उसको स्मूथना और लेवल करना है तो हम क्या करेंगे, स्पाइक टूथ Harrow उसके अंदर यूज कर देंगे। फिर ये बताना चाह रहा है spike tooth harrow may be of rigid type. ये क्या हो सकते हैं, रिजिड टाइप के भी हो सकते हैं स्पाइक टूथ Harrow, एक और क्या होता है फ्लेक्सिबल के भी हो सकते हैं। और ट्रैक्टर में जो मोस्टली अपन यूज करते हैं वो कैसे होते हैं, हमारे फ्लेक्सिबल टाइप जो Harrow होते हैं वही अपन क्या कर सकते हैं इसमें यूज कर सकते हैं ट्रैक्टर में। फिर ये बताना चाह रहा है कि it has got the advantage of being turned up to the transporting purpose. ये बताना चाह रहा है कि इसका जो एडवांटेज है इस Harrow का, स्पाइक टूथ Harrow का, वो है कि अपन इसको क्या कर सकते हैं, ट्रांसपोर्टिंग पर्पज़ के लिए भी यूज कर सकते हैं। जैसे कि अभी अभी अपन इसको ये देखिएगा, अभी डायग्राम देखिए इसके अंदर, जैसे कि हम अपन कुछ सामान लेके जाना है तो अपन क्या कर सकते हैं, जैसे ये रेक्टेंगुलर शेप का इसमें क्या है इसका शेप है इसकी रेक्टेंगुलर शेप, तो अपने क्या पे आपको सामान फील्ड में से रख के इसके ऊपर ला सकते हैं। तो ये क्या करेगा, हमारा ट्रांसप्लांट प्लांट ट्रांसपोर्टिंग का फंक्शन भी ये क्या कर सकता है, काम में आ सकता है। फिर ये बताना चाह रहा है कि this harrow mainly consist of teeth, जैसे कि अभी अभी मैंने बताया कि टीथ होता है, जैसे मतलब इसके अंदर स्पाइक कांटे जैसे होता है, टूथ बार फ्रेम होता है, क्लम्प्स होते हैं, गार्ड्स होते हैं, ब्रेसिस, लीवर्स एंड हुक्स, ये सारे इसके जो अपन क्या बोल सकते हैं एक तरीके से इसके जो इम्प्लीमेंट्स है, इसके अंदर जो पार्ट्स हैं उनके नाम है। तो कई बार नाम भी आ जाते हैं कि ये जो गार्ड है वो किस किस Harrow का पार्ट है, या फिर अपन लेवलर किस Harrow का पार्ट है, या हुक्स किस Harrow का पार्ट है। तो आपको याद रखना है कि ये स्पाइक टूथ Harrow के पार्ट्स हैं। फिर स्प्रिंग टूथ Harrow, स्प्रिंग से पता चल रहा होगा, आपने देखा होगा इस स्प्रिंग तो सभी ने देखी होगी कि स्प्रिंग का शेप कैसा होता है, ऐसा ऐसा स्प्रिंग का शेप होता है, जिसको अपन क्या करते हैं प्रेस करते हैं तो वो नीचे चली जाती है, फिर जैसे ही अपन प्रेशर उसके ऊपर से रिलीज कर देते हैं तो वो क्या है वापस अपनी उसी शेप में आ जाती है। तो इसी प्रकार की क्या होता है, इसके अंदर इस शेप के क्या होते हैं स्प्रिंग लगे हुए होते हैं इस Harrow के अंदर, स्प्रिंग टाइप से इसकी क्या होती है डिजाइन होती है, ताकि जितने भी हम हार्ड सोइल के अंदर या फिर अपन के जिस सोइल के अंदर पत्थर वगैरह है तो उस सोइल में अपन यूज करते हैं तो इस Harrow को क्या होगा, ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, Harrow टूटेगा नहीं, फ्लेक्सिबल हो जाएगा अकॉर्डिंग टू इसको किस प्रकार का नीचे एनवायरनमेंट मिल रहा है। फिर ये बताना चाह रहा है कि इसके फंक्शंस की बात कर लेते हैं, तो it is a harrow with tough flexible teeth. तो ये क्या है, टफ फ्लेक्सिबल टीथ होता है, फ्लेक्सिबल मतलब जो ऊपर नीचे आराम से एडजस्टेबल हो जाते हैं। फिर ये बताना चाह रहा है कि suitable to work in a hard and stony. जब हम हार्ड और स्टोनी सॉइल के अंदर काम करते हैं तो हम उसमें कौन सा जो हमारा Harrow है उसको यूज करते हैं, तो अपन वहाँ पे स्प्रिंग टूथ Harrow को यूज़ करते हैं। तो कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि हार्ड एंड जो हमारी स्टोन सॉइल है उसके अंदर हम कौन से Harrow को यूज करते हैं, तो आपको आंसर करना है कि स्पाइक टूथ Harrow को अपन वहाँ पे यूज कर सकते हैं। फिर बताना चाह रहा है कि spring tooth harrow is fitted with a spring having loop of फिर एलिप्टिकल शेप। एलिप्टिकल शेप अभी आपने देखा कि इस प्रकार के कुछ स्प्रिंग्स के क्या होते हैं, एलिप्टिकल शेप उसके अंदर दी हुई है और उसके अंदर क्या होता है कि स्पाइक टूथ Harrow के अंदर स्प्रिंग्स लगी हुई होती है, किस शेप की, एलिप्टिकल शेप की लगी हुई होती है। फिर ये बताना चाह रहा है कि it gives the a spring action in working condition, it is use to It is use in the soil when obstruction like stone अपन बोल सकते हैं रूट्स या फिर वीड जो कि क्या होती है सोइल के अंदर या ग्राउंड के अंदर सरफेस के अंदर क्या होती है हिडन होती है, छुपी होती है, हमें पता नहीं चलता। उसी के अनुसार इस, इस Harrow को वहाँ पे यूज करते हैं ताकि ये अपने आप को जैसा भी इसके अंदर कंडीशन मिलेगी सोइल के अंदर तो अपने आप को क्या करेगा उसके अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेगा। फिर ये बताना चाह रहा है कि disc type disc type pulverize the soil and help in killing weeds. तो ये क्या करता है सोइल को पल्वराइज करता है ये Harrow और वीड्स वगैरह वो किलिंग में भी क्या करता है हेल्प कर देता है, उनको मार देता है। फिर बताना कि the levellers are provided for setting the teeth for varying the depth of the harrowing. और इसके अंदर क्या होता है लेवलर भी लगा होता है ताकि वो क्या कर सकता है उनको जितने भी इसके अंदर जो टीथ होते हैं जो हमारे Harrow के जो शेप होता है उनको अपन डेप्थ के अनुसार क्या कर सकते हैं उनको लेवल कर सकते हैं कि हमें कितने डेप्थ तक हेरोइंग करनी है कितने डेप्थ तक नहीं करनी। तो उसके अंदर क्या होता है एक लेवलर भी लगा हुआ होता है। फिर ये बताना चाह कि फॉर लाइट हेरोइंग अगर हमें हल्का हेरोइंग करनी है ज़्यादा डेप्थ में नहीं करनी तो the adjustment is done in slanting position. तो हम क्या करते हैं स्लैंटिंग मतलब टेढ़ा कुछ थोड़ा बहुत क्या होता है कर्व शेप में जो होता है तो उसमें हम क्या करते हैं इसका एडजस्टमेंट कर लेते हैं। फिर अकीम Harrow, अकीम से आपको पता चलेगा ब्लेड, ब्लेड शेप के अंदर से क्या होता है एक तरीके से अपन नाइफ चाकू लगे हुए होते हैं ब्लेड शेप के, जो कि क्या होता है सोइल को काटने में अपन क्या कर सकते हैं काम में आते हैं। तो अकीम शेप का Harrow आपको यहाँ पे डायग्राम दिख रहा होगा, इसको याद रखने का था क्योंकि इसको डायग्राम को याद रखोगे तो आपको क्या होगा जल्दी रिमेंबर आ जाएगा। तो इसके बारे में कुछ पढ़ लेते हैं अकीम Harrow के बारे में, इसके क्या क्या फंक्शन है। तो इट इज़ को अपन क्या बोलते हैं नाइफ Harrow भी बोलते हैं। तो कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि नाइफ Harrow अपन कौन से Harrow को बोलते हैं, तो अकीम Harrow को अपन क्या बोलते हैं नाइफ Harrow बोलते हैं। फिर बताना चाहेगा the front part of the knife breaks the soil and crushes the fluid. इनका फ्रंट पार्ट होता है नाइफ का, मतलब ये जो Harrow के अंदर जो चाकू लगे हुए हैं तो ये क्या है सोइल को ब्रेक कर देते हैं और क्रश द क्लोड्स, मतलब जितने भी ढेले वगैरह होते हैं सोइल के आर्टिफिशियल जो एग्रीगेट्स होते हैं उनको क्या करता है क्रश कर देता है, मतलब सोइल के अंदर छोटे छोटे टुकड़ों में कन्वर्ट कर देता है। फिर this harrow obtain good pulverization, और सोइल को हमें क्या होता है अच्छे खासा पल्वराइजेशन अगर हमें सोइल के अंदर चाहिए तो अकीम Harrow को अपन क्या कर सकते हैं यूज कर सकते हैं। तो ये भी याद रखना कि अच्छा खासा पल्वराइजेशन हम कौन से Harrow के अंदर मिलता है तो हमें अकीम Harrow के अंदर मिलता है। फिर पटेला की, पटेला का आपको सब समझ में आ रहा होगा कि जब हम हेरोइंग वगैरह कर देते हैं सोइल के अंदर उसके बारे में हम पटेला यूज करते हैं, मतलब पाटा जिसको अपन बोल सकते हैं, उसके अंदर क्या होता है वजन होता है थोड़ा बहुत, या फिर कई बार उसके ऊपर इंसान भी बैठ जाते हैं एक दो इंसान, ताकि जितने भी सोइल के अंदर क्लोट्स वगैरह है या सोइल को अगर लेवलिंग करनी है हमें तो इसको क्या कर सकते हैं इसको यूज कर लेते हैं। तो हेरोइंग के बाद में या फिर cultivator के बाद में अपन क्या करते हैं तो इसको यूज करते हैं। तो पटेला कुछ इस शेप का होता है जो कि आपको डायग्राम में दिख रहा होगा। इसके अंदर हुक लगे होते हैं ताकि ये जब सोइल के अंदर चलता है, जब उसको सोइल को लेवलिंग करते हैं तो सोइल के अंदर जितने भी वीड्स वगैरह कुछ रह जाता है या फिर और भी कोई मटेरियल जैसे कोई कई बार कचरा उड़ के आ जाता है हवा से, पॉलीथीन वगैरह, वो सारे क्या होते हैं इस हुक के अंदर क्या होते हैं, इसके अंदर एक तरीके से इसके अंदर क्या हो हुक क्या उनको कैप्चर कर लेता है, जिससे कि वो क्या हो कि फिर बाद में अपन जब फील्ड को एक पोजीशन पे जाएंगे तो वहाँ पे सारी चीज़ों को एक जगह इकट्ठा कर देंगे। तो उससे क्या होगा फील्ड क्लीन भी हो जाएगा और लेवल भी हो जाएगा। तो ये बताना चाह रहा है इसके बारे में कुछ फंक्शन है वो देख लेते हैं। यहाँ पे बताना चाह रहा है कि ये क्या होता है वुडन प्लैंक होता है, मतलब लकड़ी का बना हुआ होता है, और ये क्या करता है smoothening the soil and crushing the weeds वगैरह को अगर क्रश करना तो उसमें भी क्या करता है अपन इसमें काम कर सकते हैं, और सोइल को स्मूथ करना तो वहाँ पे भी अपन इसको यूज कर सकते हैं।
फिर ये बताना चाह रहा है कि it is also use for breaking clods. हम ढेले वगैरह यूज़ करने मैंने बताया, अब उसके ऊपर क्या होगा, वजन बैठेगा, आदमी बैठ सकता है या खुद भी ये भारी होता है, जिससे कि जो क्लोट्स वगैरह होते हैं वो टूट जाते हैं। Packing and levelling the plough soil and remove the weeds वगैरह को। अब जो Harrow होता है ना, इसके अंदर क्या होता है कि वो अभी मैंने बताया हुक होता है, जैसे कि क्या होता है वीड्स वगैरह को भी अपन क्या कर सकते हैं, इसके अंदर रिमूव कर सकते हैं। फिर बताना चाह रहा हूँ कि the cutting edge level and pack the soil and the curved hook uproot and collect the weed. और ये जो कर्व्ड हुक लगा होता है ना, ये क्या करता है, अपरूट मतलब जो सोइल जैसे वीड के अंदर क्या होता है उसको अंदर जकड़ लेता है, फिर वो क्या अपरूट मतलब जड़ से उखाड़ लेता है, वो उसको क्या करता है कलेक्ट कर लेता है, जो ये इसके अंदर ये हुक लगा हुआ होता है। फिर ट्रायंगुलर Harrow का आपको डायग्राम दिख रहा होगा, इस प्रकार का कुछ ट्रायंगुलर Harrow होता है, क्योंकि ये ट्रायंगुलर शेप में है तो इसका नाम क्या दे गया, अपने नाम दे रखा है ट्रायंगुलर Harrow, इसका नाम दे रखा है। तो इसके बारे में कुछ देख लेते हैं, कुछ बातें इसके बारे में बची हुई है। तो ये कहना चाह रहा है कि it is spike tooth harrow, अपनी इसके अंदर भी स्पाइक्स लगे हुए हैं, आपको दिख रहा हो कांटे से लगे हुए हैं। तो ये इसको क्या बोलते हैं, इसी spike tooth harrow with triangular frame, और ट्रायंगुलर इसके अंदर क्या होता है, फ्रेम होता है। फिर ये बताना चाह रहा है कि the break the frame is made up of wooden, और जो फ्रेम होता है ना ट्रायंगुलर शेप है, ये क्या हो लकड़ी का भी हो सकता है। और pointed spikes are fitted in the frame, और इसके अंदर जो फ्रेम होती है ना इसके अंदर पॉइंटेड स्पाइक्स मतलब स्पाइक्स मतलब कुछ कुछ पॉइंट्स होते हैं, उस पॉइंट्स पर क्या होता है स्पाइक्स फिट होता है, मतलब कांटे फिक्स होते हैं, फिटेड होते हैं। फिर होता है the teeth of the spikes are fixed and not adjustable, और जो ये टीथ होते हैं स्पाइक्स के कांटों के वो फिक्स होते हैं और एडजस्टेबल नहीं होते, ऐसा नहीं है कि उनको अपन चेंज कर सकते हैं इनकी पोजीशन, जो जहाँ है वो वहीं पे रहेंगे। और एडजस्टेबल होते जैसे कि अपन स्प्रिंग टूथ Harrow में देख रहे थे कि वो अगर हार्ड नीचे सोइल आ रही है तो अपने आप को एडजस्ट कर रहा था, वैसा इसके अंदर सिस्टम नहीं है। फिर बताना चाह रहा है कि this type pulverise the soil and help in killing the weeds, और वीड्स वगैरह को किलिंग में क्या कर सकता है, हेल्प करता है, और सोइल को पल्वराइजेशन में भी ये Harrow क्या करता है, काम में आता है। फिर बताना levellers are provided for setting the teeth for varying the depth and the harrow. अब ये बताना कि अगर Harrow की हमें डेप्थ वगैरह वो क्या करनी है, चेंज करनी है, तो उसके अंदर क्या होता है लेवलर्स लगे होते हैं, उनके अनुसार अपन क्या है टीथ वगैरह को भी इनको भी सेटिंग कर सकते हैं। फिर ब्लेड Harrow की यहाँ पे बात करें तो इसके अंदर आपको ब्लेड्स कुछ दिख रही होगी डायग्राम में, तो ये डायग्राम देखिए यहाँ पे ब्लेड्स लगी हुई है इसके अंदर, इसलिए इसको क्या बोला, ब्लेड Harrow बोला गया। तो it is use to prepare seed bed mostly in clay soil के अंदर हमें सीड बेड प्रिपेयर करनी है तो हम ब्लेड Harrow का यूज करेंगे। तो it works like a sweep, sweep की तरह काम करता है ये, which moves into the top surface पे क्या करता है, मूव करता है of the soil without inverting the soil. और सोइल को क्या करता है, मिट्टी को पलटने का काम ये नहीं करता है और सोइल के टॉप पे काम करता है। और मोस्टली अपन क्या करते हैं, क्ले सोइल में इसको सबसे ज़्यादा यूज करते हैं। और फिर आएगा घंटू का। घंटू का आप देख लीजिए डायग्राम कुछ इस प्रकार का होता है, ये भी सोइल को लेवलिंग वगैरह करने में ही काम में आता है, तो डायग्राम से आप समझ रहे होंगे।
तो इसका भी फंक्शन देख रहे हैं। फिर ये बताना था कि it is an important type of blade harrow. ये क्या इसके अंदर भी ब्लेड लगी हुई होती है, जैसे कि आपको डायग्राम में दिख रहा होगा। तो एक important type of blade harrow होता है। और it is an implement which consist of one or more blade attach to a frame or beam. और इसमें क्या होता है, एक या एक से ज़्यादा ब्लेड्स भी हो सकती है फ्रेम के अंदर या बीम के अंदर। It is use to shallow working in the soil with a minimum soil inversion. इसके अंदर सोइल का इन्वर्जन क्या होता है, बहुत मिनिमम होता है। और शैलो वर्किंग मतलब ज़्यादा इसमें डीप डेप्थ में अपन क्या कर सकते हैं, काम में नहीं कर सकते हैं घंटुका से। ये बताना चाह रहा है कि ये dish मेरे use for prepare the seed bed mostly in clay soil के अंदर अगर सीड बेड हमें प्रिपेयर करनी है तो हम घंटुका का भी यूज कर सकते हैं। तो ये कुछ फंक्शंस थे जो सेकेंडरी इंप्लीमेंट्स थे। बाकी कुछ इंप्लीमेंट्स बचे हुए हैं, उनको अपन क्या करेंगे, जो हमारा नेक्स्ट लेक्चर होगा उसके अंदर क्या करेंगे, कवर कर लेंगे। उसके साथ ये सारे क्या हो जाएंगे, हमारे जितने भी प्राइमरी और secondary tillage का जो सेशन था वो कंप्लीट हो जाएगा। और इसी के साथ इस वीडियो को अपन एंड करेंगे। और अगर आपको सेशन पसंद आया तो सेशन को लाइक कीजिए। अगर कोई क्यूरी रहती है तो आप क्या कर सकते हो, कमेंट करके हमें बता सकते हो, आपको वहाँ पे ज़रूर रिप्लाई मिल जाएगा। और टेलीग्राम के लिए आपको क्या लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको इस सेशन का पीडीएफ मिल जाएगा। और आने वाले और भी सेशन है वो आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे, तो उसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और साथ में बेल आइकॉन को भी प्रेस करना है। तो इसी के साथ सेशन को एंड करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।